प्लास्टिक का उप्योग हमारे जीवन में बहुत अधिक होता है इन वस्तों का उप्योग करने के बाद या प्लास्टिक से बनने वाली जो भी वस्तों हैं इनका जब उप्योग हो जाता है तो हम इसे इधर उधर फेक देते हैं धीरे धीरे हम देखते हैं कि ये मिट्टी में फैलते जा रहे हैं और इसका अपघटन भी नहीं हो पाता है। तो इसके कारण पृत्वी की जो या मिट्टी की जो उर्वर्ता है वह खत्म होती जा रही है। जीव जन्तु इसे ग्रहन करते हैं और उनके भी मृत्यू का ये तो उपयोगी उत्पादों में बदलना या इस पूरी प्रक्रिया को हम कहते हैं प्लास्टिक का पुना चक्रन जिससे हम प्लास्टिक की वस्तुओं को फिर से उपयोग हेतु बना सके और उससे विभिन उपयोगी वस्तुओं का निर्मार कर सके इसके बाद हम देखते हैं कि सन 1988 में प्लास्टिक उद्योग संस्था के द्वारा प्लास्टिक उत्पाद की पहचान के लिए अलग-अलग कोड दिये गये अर्थात जितने भी प्लास्टिक की वस्तुए हैं उन सभी को वर्गों में बाटा गया उनके लिए कोड दिया गया और इस आधार पर उसकी उपय लोगीता को निर्धारित किया गया तो प्लास्टिक का पुनाचकरन करने से पहले प्लास्टिक उत्पादों को उनके पहचान के कोड के अनुसार अलग-अलग उन्हें नाम दिया जाता है अलग-अलग उन्हें कोड दिया जाता है और इन कोडों को हम साथ समोहों में विभ पहचान कोड दिया गया है, अब हम इन सभी अलग-अलग कोड के बारे में विस्थार से समझेंगे और इसकी उपयोगीता को भी समझेंगे, सबसे पहले हम कोड जो प्लास्टिक को निर्धारित करने के लिए कोड दिया गया, इससे हम समझेंगे, तो सबसे पहले हम देखते हैं एक जो नमबर दिया गया है प्लास्टी की पहचान के लिए कोड नमबर एक यह जो कोड नमबर एक है यह पॉलिएथिलीन टेरेप्थेलेट है या जिसे हम P.E.T. के नाम से भी जानते हैं और प्राया ये देखा गया है कि एक नंबर कोड वाले जो प्लास्टिक हैं, इसका उपयोग पानी की बॉटल में, जो शीतल पे हैं, उनके जो बॉटल होते हैं, और जैम, जेली, इनके जो जार होते हैं, जो हमें मार्केट में उपलब्ध होते हैं, इन्हें बनाने के लिए प्लास्टिक का उप्योग किया जाता है, वह polyethylene terephthalate होता है, जिसे हम PED कहते हैं, इसके बाद प्लास्टिक का नंबर दो कोड है, इसे HDPE या high density polyethylene भी कहते हैं, उच घनत वह polyethylene, ये कोड जो है वो नंबर दो कोड है प्लास्टिक के लिए, इस जो नंबर दो कोड वाले ज प्लास्टिक के खिलोने बनाने में, जूस है तू जो बॉटल उप्योग में लाए जाते हैं, उसको बनाने में, साथ ही शैम्पू, क्रीम, इन सब की जो बॉटल होते हैं, उसे बनाने के लिए, नंबर दो जो प्लास्टिक कोड है, इस तरह की वस्तों का उप्योग किया ज जो प्लास्टिक है वो कहा जाता है, नमबर 3 इसका कोड दिया गया है, पीवीसी पाइप बनाने में इसका उप्योग करते हैं, जूस, बॉटल वगेरा में या कई सारे ऐसे जो सिरप वगेरा के बॉटल होते हैं, उसमें भी इसका उप्योग किया जाता है, इसके बाद हम दे P.E. के लिए दिया गया यायने low density polyethylene निमन घनत्व polythene तो जो निमन घनत्व polythene दिया गया है नमबर 4 प्लास्टिक के लिए तो इसका जो उपियोग है वो प्लास्टिक रैपर में बहुत सारे ऐसे सॉस के बोटल होते हैं इन में इसका उपियोग किया जाता है इसके बाद ह प्लास्टिक पहचान कोड नंबर 5 प्लास्टिक की पहचान के लिए जो कोड नंबर 5 दिया गया है ये वास्तों में PP या polypropylene होता है पॉली प्रोपाइलीन भी एक प्रकार का प्लास्टिक ही है जिसे पार्च नमबर कोड दिया गया और इसका प्रियोग जो है वो दवाई बोटल में, सीरप बोटल में, बहुत सारे प्लास्टिक रैपर में, सेंडविच वगेरा रैप करने के लिए जो रैपर यूज किया जा लिए कोड नमबर छे जो दिया गया है, वह पॉली एस्टर है, पॉली एस्टर कहा जाता है इसे, और पॉली एस्टर का उपियोग जो है, हम देखते हैं कि कॉफी, मग वगेरा में, या बहुत सारे ऐसे री साइकल नहीं होने वाले जो पैकेजिंग होती है, उनमें कोड न पउयोग जिता इसके देखने को मिलती है, तो यहाँ पर हम देख लहे हैं, जो बहुत सारे मिस्लेनियस यूज के लिए प्लास्टिक उपियोग किया जाते हैं, जिसमें हम देखते हैं, डीविडी के निरमार के लिए, बहुत सारे मेडिकल जो बोटल्स होते हैं, तीन, चार, पांच, छे, साथ अलग-अलग कोड दिये गए हैं, अलग-अलग प्लास्टिक पहचान कोड सभी का नाम हमने देखा और सबकी उपयोगिता को हमने जाना, क्यों ना आप इस तरह की एक क्रिया कलाप को करें और अपने घरों में उपयोग में आने वाले, अपने दैनिक जीवन में उपयोग में आने वाले विभिन प्लास्टिकों की पहचान करें और इन प्लास्टिकों के उपर किस तरह के या जो भी हम बॉटल वगरा यूज करते हैं, जिस तरह के प्लास्टिक की वस्तव यूज करते हैं, आप देखते होंगे कि इनके पीछे इस तर के मार्क होते हैं, जैसा हमने यहाँ पे पहचान कोड के लिए 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 देखा, तो आप अपने घर में आने वाले विभिन प्रकार की प्लास्टिक की वस्तुओं में इन पहचान कोड को ढूंडे और सभी वस्तुओं को अलग-अलग वर्गों में बाट कर भी इसकी उ यहाँ उदाहरन देखा, यह बहुत ही कम उदाहरन देखा, इससे कई गुना अधिक उपियोग हम प्लास्टिक का अपने जीवन में करते हैं, तो आप सभी इस तरह का एक प्रोजेक्ट बना सकते हैं, जिसमें अपने घरों में आने वाले विभिन वस्तुओं के जो प्लास हमों से भी कई तरह की जानकारी कत्र कर सकते हैं, प्लास्टिक के पुना चक्रन के और भी उपियोग हैं, कैसे हम इसको पुना उपियोग करके हम खिलोने वगरा का भी निर्माड कर सकते हैं, कई हम मॉडल चलित मॉडल बना सकते हैं, तो प्लास्टिक के पुना चक्रन से तरह के हम जैसा कहते हैं कि किसी भी बेस्ट आउट ओफ वेस्ट यानि हम वेस्ट चीजों को पुना कैसे यूज कर सकते हैं इस तरह के आप सामान से बना सकते हैं जिससे नए तरह की सामानों की आफशकता भी नहीं होती है और पुराने सामानों का हम पुना उपयोग करके उस में हम इसका उपयोग कर सकते हैं, घर सजाने वाले आइटम में इसका उपयोग कर सकते हैं, पेड पॉधे लगाने में हम इसका उपयोग कर सकते हैं, तो इस तरह से चीजों को पुनह उपयोग करके भी इसकी उपयोगिता को बढ़ाया जा सकता है, तो निश्चित रूप से यह समझने के आवश्यक्ता है कि प्लास्टिक का पुना चकरन क्यों आवश्यक है और हम अपने और किस तरह से रचनात्म कौशल का उपयोग करके इन प्लास्टिक की वस्तों को पुना उपयोगी बना सकते हैं। अब हम यह समझेंगे कि इस पूरे चैप्टर में हमने इंधन शब्द को पढ़ा जिसमें जिवाश मिंधन जैसा हमने कोईला पेट्रोलियम इनके बारे में समझा। तो वास्तों में यह जो इंधन है फ्यूल है उसका जब दहन होता है तो इसके दहन से किस प्रकार की अभिक्रिया होती है या इनके दहन से क्या-क्या घटित होता है इसे हम समझेंगे समिकरण के माध्यम से। तो हम सभी यह जानते है कि जब भी कोई वस्तु जलती है तो उसको जलने के लिए ऑक्सीजन क्या शक्ता होती है और ऑक्सीजन की उपस्थिती में वस्तु का जो जलना है वो दहन या कंबशन कहलाता है और हम यह भी जानते है कि दहन की प्रक्रिया में उश्मा निकलती है तो निश्शित रूप से देहन की जो प्रक्रिया है वह उश्मा छेपी अभी क्रिया है जिसे हम exothermic reaction भी कहते हैं जैसा यहां पर हम एकोदारण लेते हैं कोईले का देहन तो कोईले का जब देहन होता है तो मुख्य रूप से यहां पे देखने को मिलता है कि कारबन डैयोकसा बनता है और उश्मा उत्पन होती है तो इसके समीकरण को हम लिख सकते हैं C plus O2 is equal to CO2 carbon dioxide plus उश्मा उत्पन होती है यदि हम ये देखें कि कोईले का दहन जो है वो आन्शिक मात्रा में होता है पोन रूप से नहीं हो पाता है तो इस रियक्शन में carbon monoxide प्राप्त होता है जब प अन्शिक रूप से दहन होता है तो यहां पर हम देखते हैं carbon monoxide प्राप्त होता है तो इसके समीकरण को हम ऐसे लिख सकते हैं C याने carbon plus half O2 is equal to CO carbon monoxide plus उश्मा याने यहां भी हम देख रहे हैं कि उश्मा उत्पन हो रही है यह भी एक उश्मा छेपी अभिक्रिया होती है उसे हम कहते हैं राख तो इंधन के दहन से जो carbon dioxide बना carbon monoxide बना और साथ साथ में दहन के बाद जो आवशेश बना वो राख होता है और इन सब से भी परियावरण का प्रदूशन होता ही है निश्यत रूप से carbon dioxide carbon monoxide या राख से उत्पन उड़ने वाले जो छोटे छोटे चो होते हैं उससे वातावरण प्रदूशित होता है परियावरण प्रदूशित होता है तो निश्यत रूप से इस से बचने के उपाय भी हमें ढूणना चाहिए तो अब हम ये जानेंगे कि वास्तों में जिवाश मिंधन के बढ़ते उपयोग का हमारे परियावरण पर क्या प्रभाव पढ़ता है तो हमने ये देखा कि कोईला पेट्रोलियम ये एक जिवाश मिंधन का उधारन है और निश्यत रूप से ये पेड़ पौधो या जीव जन्तू के ही अवशेस हैं तो हम ये कहते हैं कि ये कार्बनिक पदार्थों का रुपांतरन है क्योंकि जब हम जीव जन्तू की बात करते हैं तो उसके अंदर कार्बनिक पदार्थ होता है और ये कार्बनिक पदार्थों का रुपांतरन होते हैं जैसे जैसे ओधियोगी की करण बढ़ता गया इंडस्टिलाइशन बढ़ता गया वैसे वैसे जिवाश मिंधन का उपियोग लगातार ब वाश पिंधन ही उसे सच्चालित कर पा रहे हैं तो इसका उपयोग जो है वो लगातार हो रहा है और इसका जो दुश प्रभाव है वो परियावरन पर पड़ता ही जा रहा है तो यहां पर हम यह समझेंगे कि इंधन को जलाने से जो कार्बन डियोग से रुत्पन होती है तो ग्लोबल वार्मिंग को पढ़ावा दे रहा है और लगातार जो प्रिथवी का तापमान है वो इस कार्बन डियोकसाइड के कारण बढ़ता जा रहा है तो जो कार्बन डियोकसाइड की मात्रा लगातार बढ़ती जा रही है वो उसके पीछे कहीं न कहीं यह जिवाश में इंधन ही कारण होता है क्योंकि हमने देखा कि कैसे जिवाश्म इंधन याने कोईला जो है वो जब जलता है चाहे वो उसका आंशिक रूप से दहन हो चाहे पूर्ण दहन हो कारबन डायोकसाइड बनता है और कारबन मोनोकसाइड बनता है तो ये कारबन डायोकसाइड जो है वो ग्लोबल वार्मिंग को बढ़ावा दे रहा है और लगातार पृत्वी का जो तापमान है वो पढ़ता जा रहा है और धुरुवी छेत्रों में जो बर्फ हैं वो पिघलते जा रहे हैं तो निश्चित रूप से मौसम पर भी इसका दुस्र प्रभाव पढ़ रहा है अब रक्त में जो हीमोगलोबीन पाया जाता है ये रक्त में हीमोगलोबीन में ऑक्सीजन की तुल्ला में बहुत अधिक तीवरता से घुलता है जो हीमोगलोबीन है वो ऑक्सीजन से क्रिया करके ऑक्सी हीमोगलोबीन बनाती है और शरीर के विभिन भागों में इसे पहुचान काम करती है oxygen को लेकिन ये जो carbon monoxide है उसका ये गुण है कि हीमोगलोबिन में बहुत तिवरता से बहुत तेजी से घुल जाती है और carbon monoxide जो है इसकी मात्रा रक्त में यदि अधिक हो जाए चुकि ये मोगलोबिन के साथ जल्दी रियक्ट होती है तो ये हमारे शरीर में ये दि ज्यादा मात्रा में प्रवेश कर जाती है तो ये मिरित्यू का कारण बनती है बहुत सारे हम देखते हैं जो तापी सयंत्र है ये अधि कोईले की कितनी उप योगीत है और कोईले के दहन से उत्पन होने वाले जो राक है क्योंकि आउषेस के प्रभावित करते हैं ये जो राक होते है जब ये आसपास के शेत्रों में उड़ते जाते हैं तो इसके जो कड़ है वो fly ash के रूप में उड़ते रहते हैं और ये पूरे वातावरण को प्रभावित करते हैं इसे हम उड़न राख भी कहते हैं ये जो उड़न राख है या fly ash है ये हमारे फेफडे को बहुत अधिक प् चाती है और फेफडा या लंग्स जो है वो हमारी शरीर का एक बहुत ही प्रमुख अंग है जो बिल्कुल संक्रमित ना हो यही अच्छा है थोड़ा भी संक्रमन होने पर बिमारियां जो है वो बढ़ने लगती है शरीर के अंदर और लंग्स को संक्रमन से बचाना बहुत ही आवश्यक है प्रत्यक मनुष्य के लिए तो यह जो fly ash है इसका बहुत अधिक अप्रत्यक्ष प्रत्यक्ष रूप से प्रभाव पढ़ता ही रहता है तो निश्यत रूप से यह जो राक है वह भी जब दहन होता है कोईले का तो उससे उत्पन हो रहा है और उसके द्वारा भी पूरा वातवरन जो है वो उस पर दुष प्रभाव पढ़ रहा है अब हम यह देखेंगे कि यह जो इंधन है जिसमें हमने कोईला देखा तो कोईले में अवश्यक नहीं है कि केवल कार्बन ही हो कोईला में हम देखते हैं कि नाइट्रोजन भी होता है सल्फर भी होता है औ और सल्फर और जो नाइट्रोजन है यह उनके ऑकसाइड में बदल जाते हैं और जब यह सल्फर है या नाइट्रोजन है जब यह ऑकसाइड में बदल जाते हैं और जैसे ही वर्षा जल का जो जल है वह इनके साथ सल्फर और नाइट्रोजन के ऑकसाइड से क्रिया करता है तो उससे अमल बनता है जैसे अगर nitrogen dioxide जल से क्रिया करता है तो nitric अमल बनता है, sulfur dioxide जल से क्रिया करता है तो sulfuric अमल बनता है, तो इस तरह से बातावरण में जब nitric अमल और sulfuric अमल की मातरा बढ़ती जाती है, तो वर्षा के समय, वर्षा के जल के साथ ये अमल की भी वर्षा हो वह भी हमारे प्रिथ्वी में उपस्ती जो जीव जन्तु हैं, पेड़ पौधे हैं या बहुत सारे पुराने ऐसे जो मॉन्युमेंट्स होते हैं, समारक होते हैं, उनको भी नुकसार पहुचा रहे हैं, क्योंकि इससे कैंसर की भी अधिकता बढ़ रही है, तो अच्छा कैंस करता जा रहा है, इसका बहुत अच्छा उदारन हम आगरे का ताजमहल देखते हैं, तो ये आगरे का ताजमहल जो पुराने समय में जो इसकी चमक थी, वो धीरे-धीरे अब धुमिल होती जारी है, तो कही न कहीं आगरा के आसपास जो अध्योगिक सायंत्र लगे हुए है वहां से उत्पन हो लेवाले नाइट्रोजन, ऑक्सीजन के क्रिया से, नाइट्रोजन सल्फर के ऑक्साइड जो है वो लगातार पानी में मिलते जा रहे हैं और अमलवर्षा के रूपने प्रिथी पर पहुँच रहे हैं, तो कही न कहीं अमलवर्षा हो, ग्लोबल वार्मि हो इसका जो कारण है वह जीवाश्म इन्धन ही होता है, इसके बाद हम ये समझेंगे कि जीवाश्म इन्धन का संरक्षन कैसे होता है, किस तरह से हम कर सकते हैं, जिवाश मिंधन जो है वो उर्जा का एक प्रमुक स्रोत है जो बनने में करोडों वर्ष लगे और हम ये देख रहे हैं कि इसके ग्यात भंडार कुछ ही वर्ष और चलने वाले हैं और ये दुरूपियोग लगातार होता जा रहा है क्योंकि लगातार जो पृत्वी की क्या है वह बढ़ती जा रही है तो कहीं न कहीं इसकी मात्रा जो है वह कम होती जा रही है क्योंकि कई वर्षों पहले इसका निर्माड हुआ और कई वर्षों से इसका उप्योग होता आ रहा है तो जिवाश मिंधन के संरक्षन की अवशक्ता अब बहुत समझी जा रही है तो हमारे द्वारा इसके संतुलित उपयोग करने पर ही भावी पिढ़ी को इन जिवाश मिंधनों का लाब मिल पाएगा तो ये जो जिवाश मिंधन है इसे हम कैसे संरक्षित कर सकते हैं इसके कुछ उपाय हम देखेंगे जैसे जिवाश मिंधनों के दुरूपयोग को रोकने के लिए हम अपने आसपास समाज जो समुदाय है उसकी जानकारी को यानि उसका जादा से जादा प्रचार करें कि कैसे जिवाश्मिंधन हमारे जीवन के लिए उपयोगी है और जिवाश्मिंधन के कम होने पर हमारे जीवन शैली में किस प्रकार का परिवर्तन आएगा ये सारी चीजें और इसके उपलब्धता भी धीरे-धीरे कम होती जारी है इस तरह कि जो जागरुकता है वो लोगों तक पहुचनी चाहिए तो जिवाश मिंदन के दुरुपीयोग को रोकने का सबसे अच्छा जो तरीका है वह इसके उपाय की जो जानकारी है वो समुदाय को सबसे पहले दी जाए जिससे समाज पर एक सकारात्मक प्रभाव पड़े दूसरा हम देखते हैं कि जो कोईला खनन जब किया जाता है विभिन प्रकार के जो खुली खदाने है या जो भूमीगत खदाने है वहाँ पर कोईले को खनन के दवारा निकाला जाता है तो कुछ ऐसे वैग्यानिक तरीकों को अपनाया जाए जिससे कोईले की संपोन मात्रा प्राप्त हो सके और बहुत अधिक जो अनावश्य खानी है वो ना हो तो यहाँ पर कोईले को जब एग्यानिक तरीके से खनन किया जाएगा तो अनावश्य खानी पर रोक लगेगी और निश्चित रूप से इसका बच्चाओ भी हो पाएगा वाहनों में हम देखते हैं कि CNG का उपियोग किया जा रहा है जैसे दिल्ली जैसे शहर में CNG के उपियोग के द्वारा वहां पर काफी मात्रा में प्रदूशन को कम करने की कोशिस की जा रही है तो विभिन शहरों में भी CNG के उपियोग की प्राथमिक्ता को बढ़ानी चाहिए और जो CNG होता है जिसे हम compressed natural gas कहते हैं और इसमें nitrogen और sulfur जो है वो नहीं पाया जाता है तो कहीं ना कहीं nitrogen sulfur की मात्रा को घटा दिया गया तो sulfur और nitrogen से बनने वाले जो अमल है नाइटरिक अमल और sulfuric अमल उसकी अमल वर्षा में जो मिश्टरन है वो भी कम होता जाएगा तो CNG की उपियोग को बढ़ाना चाहिए और इसके लिए भी लोगों में जागरुपता आनी चाहिए प्लास्टिक का जो उपियोग है उसे सीमित करें क्योंकि प्लास्टिक का हमने देखा कि बहुत अधिक दुश्प्रभाव भी है क्योंकि कई बार जीव जनतु इसे ग्रहन कर लेते हैं और निगल लेते हैं पचा नहीं पाते हैं तो उनकी मृत्तियू भी हो जाती है प्लास्टिक के दहन से प्लास्टिक को जब जलाया जाता है तो बहुत सारे जो जहरीली विशैली गैसें हैं वो वातावरण में मिश्रित होती हैं और विभिन प्रकार के फेफड़े संबंदी बीमारियों को ये फैलाती हैं तो प्लास्टिक के उप्योग को भी हमें थोड़ा सीमित करना चाहिए तो धीरे धीरे जागरूपता अब हमें लाना होगा क्योंकि ये जो हम पढ़ रहे हैं निशित रूप से हम भावी पीड़ी को जिवाश मिंधन का लाब देना चाह रहे हैं और अभी से यदि हम इसे इस के उप्योग को सेमित कर सकते हैं पेट्रोलियम उत्पादों की जो खपत है जैसे पेट्रोल है डीजल है तो इसके उप्योगिता को इसकी खपत को हमकम करने के लिए वाहनों का अच्छे से रख रखाओ करें क्योंकि कई बार हम देखते हैं कि वाहन यदी अच्छे नहीं ह रखरखाव ठीक से नहीं होता है तो पेट्रोल डीजल का जो खपत है वो बढ़ जाता है तो भारत पेट्रोलियम संरक्षन अनुसंधान समीती जो PCRA है वो लोगों को ये सलाह देती है कि जो गाड़ी चलाया जाता है तो कैसे गाड़ी चलाने पर पेट्रोल और डीजल को आनेंगे PCRA के द्वारा जो दिया गया सुझाओ है वो इस प्रकार से है कि जो गाड़ी है उसका रख रखाओ सही तरीके से किया जाए और समय समय पर उसका मेंटिनेंस किया जाए जिसे पेट्रोल और डीजल की जो खपत है वो कम हो सके दूसरा हम देखते हैं कि गाड़ी जो है बहुत स्पीट से ना चला है बलकि गाड़ी को समान और मध्यम गती से चलाना चाहिए दूसरा है कि यातायात सिगनल पर जो हम प्रतिक्षा करते हैं उस समय गाड़ी को बंद कर दिया जाए कई लोग उस समय भी गाड़ी को स्टार्ट रखते हैं इससे भी इंधन की ख अगला हम देख रहे हैं कि जो गाड़ी के जो टायर होते हैं उसका भी रख रख रखते हैं और इससे भी हम जिवाश मिंधन के खपत को कम कर सकते हैं अगला हम देख रहे हैं कि जो गाड़ी के जो टायर होते हैं उसका भी रख रखाओ ठीक से नहीं हो पाता है तो टायरों का जो दबाओ है दाब है उससे सही रखना चाहिए और निश्शित रूप से नियमित रूप से इनका जो रख रखाओ है वो किया जाना चाहिए जिस इसके बाद PCIRA द्वारा दिये गए सलाह को यदी और अधिक प्रचार किया जाएं, बहुत अधिक प्रचार की आवशकता है, क्योंकि निश्यत रूप से जिवाश मिंधन की आवशकता है, और जिवाश मिंधन की आवशकता कितनी अधिक है, इसके कुछ उदारनों को, कुछ बिंदों को हमने बहुत ही विस्तार से समझा, और सभी बिंदों को समझने के बाद हमें स्वेम जागरूख होना पड़ेगा और अपने समाज में जागरूखता लानी पड़ेगी कि किस प्रकार से जिवाश मिंधन को सनरक्षित किया जाए, और आपके पास भी यदि कुछ उपाए हैं तो अपने आसपास जरूर इसे फैलाएं और हमारे आने वाली भावी पीड़ी को जिवाश्मिंधन के महत्व को समझने में या उनको उसकी उपयोगिता को बढ़ाने के लिए हम समझा सके ऐसा प्रयास करें. तो अब हम इस पाट के कुछ और जो प्रश्न है इसे हम समझेंगे जैसे कि प्लास्टिक का पुनाचकरन क्या होता है इसे हमने पढ़ा भी लेकिन अगर इस तरह का प्रश्न आता है तो इसे हम कैसे उत्तर लिखेंगे तो प्लास्टिक का जो पुनाचकरन है वो क्या है तो प उप्योगी प्लास्टिक उत्पादों को उप्योगी उत्पादों में बदलने की जो प्रक्रिया है वह कहलाती है प्लास्टिक का पुना चक्रन. तो प्लास्टिक का पुना चक्रन के कई उधारण हमने देखा कि प्लास्टिक का पुना चक्रन हम जो टॉइ फ्रॉम ट्रेश या बेस्ट आउट ओव वेस्ट इस तरह की चीजों में कर सकते हैं. पौधे लगा सकते हैं, हम इससे कई उपयोगी डेकुरेटिव समान बना सकते हैं, मौडल, टीलम वगएरा बना सकते हैं, जिसका उपयोग हम पढ़ाने पढ़ने में कर सकते हैं, तो इस तरह से उसके पुनाचकरन को हम उसके प्रति लोगों की जो जागरुकता है उसे हम कि किसी भी पदार्थ का जो दहन है वो ऑक्सीजन के उपस्थिती में होता है, जैसे कोईले के दहन को हमने पढ़ा कि कोईले का दहन जो है दो प्रकार से होता है, पूर्ण दहन और आंशिक रूप से दहन, जब कोईले का पूर्ण दहन होता है तो कार्बन ऑक्सीजन के वह उश्मा छेपी होती है इसी तरह से प्रश्ण जब बनता है तो प्लास्टिक कोड जो एक से लेके साथ तक दिया गया है वह भी प्रश्ण बन सकता है जैसे यदि पूछा जाए कि जो प्लास्टिक कोड तीन है उसे क्या कहते है या यह कहा जाए कि PVC जो है वो किस प्लास्टिक कोड के अंतरगत आता है तो PVC जो है वो प्लास्टिक कोड 3 के अंतरगत आता है इसी तरह से दिप्रशन पूचा जाए कि PP किस प्लास्टिक कोड के अंतरगत आता है तो PP जो है वो प्लास्टिक कोड 5 के अंतरगत आता है HDPE और LDPE किस code के अंतर गताता है तो HDPE जो है plastic code number 2 में आता है और LDPE जो है वो plastic number 4 में आता है या plastic code number 4 इसे दिया जाता है इसी प्रकार जो one number का plastic है जिसे हम PET कहते हैं तो PET यह पॉलिएथिलीन टेरेप्थेलेट यह किस code के अंतर गताता है तो plastic code की पहचान के लिए जो PET शब्द दिया गया या plastic के पहले code के अंतर गता है तो इस पूरे अध्याय में हमने कोईला, पेट्रोलियम और पेट्रोरसायन के बारे में विस्तार से समझा इसकी महत्ता को भी समझा यह कहां से उपलब्द होता है इसे भी हमने समझा और इसके सनरक्षन के अवशक्ता क्यों है इसे भी हमने समझा तो निश्शित रूप से कहीं न कहीं इस पूरे अध्याय में जो भी हमने छोटे-छोटे बिंदूओं को पढ़ा इसे हमें अपने जीवन में आत्मसाथ करने की अवशक्ता है और इससे यदि जागरुकता हम ला सके कि कैसे जिवाश मिंदन को सनरक्षित करेंगे तो निश्शित रूप से हमारे आने वाली भावी पिड़ी को भी इसका लाब मिल सकेगा तो आशा है कि आप इस पाठ को बहुत अच्छे से समझ गए होंगे और इसके छोटे-छोटे प्रशनों का अभ्यास कर आप इसके महत्व को भी समझेंगे मुख्य शब्द, कीवर्ट्स जिवाश में इंधन, फोसिल फ्यूल कोईला, कोल पेट्रोलियम, पेट्रोलियम, प्रभाजी आस्वन, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, पुनह चक्रण, रीसाइक्लिंग, दहन, कंबशन, संरक्षन, कंजर्वेशन, प्लवक, प्लैंक्टॉन, उडन राख, फ्लाई एश, अमल वर्षा, एसिड रेइन हमने सीखा, उच्चिताप एवं दाप पर, आक्सजन की अनुपस्थिती में, जीव जन्तों और वनस्पतियों के अवशेशों के रुपान्तरण से, जिवाश में इंधन बनते हैं कोईला एवं पेट्रोलियम, जिवाश में इंधन हैं वनस्पतियों एवं जन्तों के मृत शरीर से, कोईला तथा समुद्री जीवों, प्लवक के मृत शरीर से पेट्रोलियम की उत्पत्ती हुई है कोईला निर्माण में सर्वप्रथम पीट प्राप्त होता है, सबसे उत्तम कोईला एंथ्रासाइट होता है व्यवसाइक उप्योग की द्रिष्टी से कोईले के ग्रेड उनकी उश्मियक शमता के आधार पर दिये जाते हैं पेट्रोलियम का एक निक्षित राजायनिक सुत्र नहीं होता, क्योंकि यह कई हाइट्रोकार्बन का मिश्रण होता है प्रभाजी आस्वन ऐसे द्रवों के मिश्रण के प्रिथक करण के लिए किया जाता है, जिनके क्वतनांग में बहुत कम अंतर होता है प्रभाजक इस्थम्ब में सबसे उपर की ओर पेट्रोलियम गैस तथा सबसे नीचे गाढ़ा अवशेश प्राप्त होता है दैनिक जीवन में उपयोगी विभिन पलास्टिक उतपाद पैट्रो रसायन की ही देन है अनुपयोगी पलास्टिक उतपादों को उपयोगी उतपादों में बदलने की प्रक्रिया को प्लास्टिक का पुणा चकरन कहते हैं